नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अरूप मेरे YouTube channel health friend में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक करना ना भूलें। जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक करेंगे मुझे उतना ही प्रोत्साहन मिलता रहेगा और मैं इसी तरीके से आप लोगों के सामने स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ लाता रहूँगा। मैं इस वीडियो को डालने से पहले आपको एक और रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके मन में जो भी सवाल हो या कोई भी प्रकार की स्वास्थ्यवर्धक जानकारी आप मुझसे पाना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर भेजिए। आपके कमेंट से मुझे प्रोत्साहन भी मिलेगा और मुझे जानकारी भी मिलेगा। इसके साथ साथ आपके सवालों का जवाब भी देने में मुझे आसानी होगा। तो कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज मैं LUNGS को कैसे हेल्दी रखा जा सकता है इसके बारे में कुछ जानकारी शेयर करूंगा। LUNGS हमारे शरीर में जो RESPIRATORY SYSTEM है, श्वसन तंत्र है, उसका मुख्य अंग माना जाता है। LUNGS के माध्यम से हम ऑक्सीजनेटेड एयर को अपने शरीर के अंदर तक पहुंचाते हैं और LUNGS ही हमारे शरीर के दूषित वायु जो CARBON DIOXIDE है उसको शरीर से बाहर करता है। तो हमें भी LUNGS की को मजबूत रखने के लिए कुछ जिम्मेदारियों को आज से जानकारी मैं आपको जो करने जा रहा हूँ उन चीज़ों को पालन करने का मैं उम्मीद करूँगा आप करेंगे। तो सबसे पहली चीज़, अगर आप स्मोक करते हैं, SMOKING को ज़रूर छोड़ दीजिए। SMOKING करने से आपके LUNGS की लाइफ कम होती है। आप अपने डाइट में एंटीऑक्सीडेंट फूड को शामिल कीजिए। एंटीऑक्सीडेंट फूड का मतलब है स्ट्रॉबेरी, डार्क चॉकलेट, पालक, फ्रूट्स, इन चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा आप डाइट में इंक्लूड कीजिए। पानी को ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहिए। EXERCISE REGULARLY करना चाहिए। फ्लू रिलेटेड जितने भी इन्फेक्शंस के VACCINES हैं, खासकर न्यूमोनिया आदि के शिशु काल में बच्चों को ज़रूर दिलाएं, जिससे छोटे से ही उनके LUNGS मजबूत और स्ट्रांग बने रहें। इसके साथ साथ जो है पानी की मात्रा बराबर पीते रहना चाहिए। जो घर के अंदर का INDOOR AIR QUALITY है, कई बार हम कॉइल्स वगैरह, मॉस्किटो कॉइल्स वगैरह या कई तरह के परफ्यूम वगैरह का प्रयोग करके घर के अंदर की INDOOR AIR QUALITY को दूषित कर देते हैं, तो इससे हमारे LUNGS वीक हो जाते हैं। तो इन चीज़ों से बचना चाहिए, आपको थोड़ा ध्यान भी रखना चाहिए। भगवान ने हमें एक बहुत अच्छा ताकत दिया है, हंसने की ताकत या हंसने की कला दी है, तो उसका ज़रूर फ़ायदा लीजिए। हर शहर या हर गांव में आजकल हर कस्बे में लॉटर क्लब बने हुए हैं, आप वहाँ पर ज्वाइन कीजिए। सुबह के वक्त में हंसने से रिलेटेड जितने भी एक्सरसाइजेस है उसको ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, उससे LUNGS की लाइफ बढ़ेगी। DEEP BREATH लेना चाहिए, लंबी सांसें। DEEP BREATH से जो है LUNGS को स्टिमुलेशन मिलेगा और LUNGS की लाइफ बढ़ेगी, तो हमारी भी लाइफ ज़रूर बढ़ेगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप इन चीज़ों को पालन करते हुए अपने LUNGS की लाइफ भी बढ़ाएंगे और अपने आप को निरोगी और स्वस्थ रखने की ओर एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। तो इसके अलावा भी कोई भी आपको तत्कालिक सहायता या मेरे से मिलना है तो मेरे तीनों CLINICS के एड्रेस और मेरा WhatsApp number YouTube profile में दिया हुआ है, आप वहां से भी चेक करके मुझ तक पहुंच सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।